मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम जेड अक्षर से शुरू होता है तो इस नाम के लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपकी सेहत के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, साल 2022 में आपको फरवरी एवं मार्च के महीने में पेट से संबंधित परेशानी का सामना करना पड़ेगा, इसलिए आने वाले समय में आपको अपने सेहत के मामलों में हर हमेशा सावधानी बरतनी चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में आपको बाहर का खाना खाने से बचना चाहिए, क्योंकि आपकी सेहत के लिए यह बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होगा। मित्रों, आने वाले समय में साल के मध्य में किसी बात के कारण आपको मानसिक तनाव का सामना करना पड़ेगा, लेकिन आने वाले समय में जिस काम को करने से आपको खुशी मिले, जिस काम को करने से आपको मानसिक शांति मिले, ऐसे काम को करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपका कॉन्फिडेंस लेवल, आपके बॉडी में ऊर्जा का स्तर बहुत ज़्यादा मजबूत होगा एवं आने वाले समय में आपकी सेहत के मामलों में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम जीवन की बात करें तो प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके प्रेम जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था तो आने वाले समय में उस परेशानी को ख़त्म करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपने अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई भी वादा किया था, कोई भी प्रॉमिस किया था, तो आने वाले समय में अपने वादे को, अपने प्रॉमिस को आपको निभाना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आप में से जो भी जातक प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो साल 2022 में आपको प्रेम विवाह करने में कुछ परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक अब तक अकेले हैं एवं आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेम जीवन की शुरुआत करना चाहते हैं तो साल 2022 में आपके प्रेम जीवन की शुरुआत अवश्य होगी। आपके प्रेम जीवन को शुरू करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा एवं आने वाले समय में आपका प्रेम जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं रोमांचक होगा। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने पढ़ाई लिखाई, अपने शिक्षा के क्षेत्र में समय का दुरुपयोग नहीं करते हैं तो आपके शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। लेकिन आने वाले समय में यदि आप अपने कीमती समय को बर्बाद करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं तो आने वाले समय में प्रतियोगी परीक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। आने वाले समय में प्रतियोगी परीक्षा के क्षेत्र में आपको सफलता अवश्य मिलेगा, लेकिन उस सफलता से आप ज़्यादा संतुष्ट नहीं होंगे। लेकिन मित्रों, आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई में आपके घर का कोई व्यक्ति आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करेगा। तो मित्रों, यदि कुल मिलाकर देखा जाए तो साल 2022 जेड नाम वाले लोगों के लिए सामान्य तौर पे सही रहेगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको नियमित रूप से स्नान ध्यान करने के बाद अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। मित्रों, यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम।